तो सरकार की तरफ से बड़ा फैसला लिया गया, उस पर वित्त मंत्री Arun Jaitley कुछ कह रहे हैं, सीधा रुख कर लेते हैं।
ये आवश्यक नहीं कि कैश में खर्चिए। आपके पास, मैं उदाहरण के तौर पर कहता हूं, इस देश में जो कृषि क्षेत्र में है उनको इनकम टैक्स नहीं देना पड़ता, लेकिन यह तो नहीं लिखा हुआ कि वो सिर्फ कैश ही घर में पोटली में बंद करके रखेंगे, बैंक में रखेंगे ज्यादा सुरक्षित रहेगा, उसका ब्याज भी मिलेगा और उसको टैक्स भी नहीं देना पड़ेगा, उसके लिए कोई प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे क्योंकि वो कृषि क्षेत्र से आया हुआ है। उसी प्रकार से जिसके पास घर में छोटी सी मात्रा का कैश रहता है खर्चे के लिए, लोग बैंक से विड्रॉ करते हैं या अपनी सेविंग्स में से रखते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वो जाकर बैंक में जाकर एक्सचेंज कर सकते हैं। पहले एक दो सप्ताह थोड़ा कम संख्या मिलेगी, जैसे ही करेंसी अधिक मात्रा में सामने आएगी और अगले तीन चार सप्ताह में एकदम रिप्लेसमेंट करेंसी पूरी बाजार के अंदर होगी।
तो आप कह रहे हैं तीन से चार इनिशियल टीदिंग प्रॉब्लम्स हैं वो खत्म हो जाएंगी, खत्म हो जाएंगी।
देखिए टीदिंग प्रॉब्लम देखिए टीदिंग प्रॉब्लम्स इसलिए ए, कम होंगी क्योंकि छोटी करेंसी तो चलती रहेगी, लेकिन फर्क यह है कि देश में लगभग पिचासी छियासी फीसदी करेंसी पांच सौ और हजार रुपए के नोट की हो गई थी, और जितना भी ब्लैक मनी, करप्शन का पैसा, क्राइम का पैसा, ड्रग्स का पैसा, टेररिज्म का पैसा, जाली पैसा, रुपया, वो सारा इस करेंसी में था। और आपने इस निर्णय के साथ इन सब तकलीफों से अर्थव्यवस्था को मुक्त करवाने की और देश को मुक्त करवाने का प्रयास किया।
सर्जिकल स्ट्राइक की संज्ञा दे रहे हैं और कह रहे हैं कि आपने।
देखिए वो शब्दावली है, मैं मानता देखिए वो शब्दावली है, मैं मानता हूं कि इस देश में इकोनॉमी कैशलेस हो, देश में लोगों को चेक या प्लास्टिक करेंसी के माध्यम से कार्य करने की एक शैली बढ़े, ब्लैक मनी किसी का मौलिक अधिकार नहीं है, ब्लैक मनी में डील करना कोई फंडामेंटल राइट नहीं है कि भाई हमारा तो एक आदत बनी हुई है हम करेंगे, पर उस आदत को बदलना पड़ेगा आपको। पूरे दुनिया में बदली है, जैसे ही देश विकसित होते हैं, डेवलप्ड होते हैं, तो वहां करेंसी की वॉल्यूम श्रिंक कर जाती है और चेक और दूसरे विकल्प आपके डिजिटल मोड से ज़्यादा खर्चा होता है। उस दिशा के अंदर धीरे धीरे भारत जाए, ये तो देश की अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा है। और इसके आप लाभ देखिए, आपको ब्लैक मनी से छुटकारा मिलता है, आपको भ्रष्टाचार से छुटकारा मिलता है, अन्य अपराधों के लिए जिनका मैंने जिक्र किया आपको उससे छुटकारा मिलता है कि उसके लिए जो कैश करेंसी अवेलेबल होनी चाहिए वो कम होती है। इसके अतिरिक्त आपकी बैंकिंग व्यवस्था के अंदर डिपॉजिट्स बढ़ते हैं, उनकी क्षमता बढ़ती है इकोनॉमी को सपोर्ट करने के लिए, उसको लेंड करने के लिए, और आपकी पूरी एक प्रकार से खर्चे की शैली बढ़ती है। और जिन क्षेत्रों में ये चलता था कि इतना कच्चे का होगा, इतना पक्के का होगा, इतना आप ऑफिशियली देंगे, इतना आप कैश देंगे। मुझे लगता है कभी ना कभी तो इस सभ्यता को बदलना था। और मैं मानता हूं कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का इसमें एक स्पष्ट दृष्टिकोण था कि मैं एक लैकलस्टर रूटीन की सरकार चलाऊं, जैसे दो हज़ार चार से दो हज़ार चौदह तक चली, केवल फाइल साइन कर दी और कुछ निर्णय हो गए, या देश के जनजीवन के ऊपर मैं प्रभाव डालने का प्रयास करूं। और जो उन्होंने ये निर्णय करना, और कठिन और कठोर निर्णय भी करना, जिससे देश को लंबे रास्ते लॉन्ग रन में बहुत लाभ होने वाला है, उन्होंने ये निर्णय किया है।
सर बहुत और बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ हैं जो इसका इसको welcome कर रहे हैं। देश के विकास की प्रक्रिया और ख़ासतौर पर महंगाई पर आप क्या असर देखते हैं, क्योंकि ये मनी सप्लाई से जुड़ा मामला है? मनी सप्लाई से जुड़ा मामला है।
देखिए देखिए कैश मनी सप्लाई तो कम होगी, वो तो स्वाभाविक है, और इसलिए जो ऑफिशियल ट्रांजैक्शंस हैं, ऑफिशियल ट्रांजैक्शन बढ़ेंगे, और जब ऑफिशियल ट्रांजैक्शन बढ़ता है तो लॉन्ग रन में इनडायरेक्ट टैक्स पे भी असर पड़ेगा और डायरेक्ट टैक्स पे भी असर पड़ेगा। अब इन्फ्लेशन पे कितना पड़ेगा ये देखना है। कुछ लोगों का मानना है कि रियल एस्टेट जो बहुत अनरीजनेबल हो गई थी उसके ऊपर एक दूसरा असर पड़ेगा कि वो थोड़ा रीजनेबल होगी। लेकिन जैसा मैंने आपको कहा कि ब्लैक मनी से छुट्टी मिलेगी, बैंकिंग व्यवस्था स्ट्रेंथन होगी, एक और इसका लाभ बहुत बड़ा है, हर राज्य को लाभ इसका होगा, हर स्टेट को लाभ होगा कि आपके जो रेवेन्यू की किटी है वो स्वेल करेगी, क्योंकि आज जो आप सामान खरीदोगे वो जब ऑफिशियली खरीदोगे तो आपने भी उस पर टैक्स दिया हुआ है, जो खरीदोगे वो उसके ऊपर भी टैक्स, चाहे कल जी एस टी हो या आज एक्साइज या वैट हो, वो सारा पेड होगा।
शायद आपसे आपके ज़रिए सीधे सुनना चाह रहा हूँ कि अगर कोई बैंक के पास जाता है और बड़ी मात्रा में पैसा लेकर के जाता है और आपने कहा कि सरकार उस पर निगाह रखेगी, तो अब
देखिए, आप बड़ा स्पष्ट है, आप बड़ा स्पष्ट है, आप कितना भी पैसा आपके पास हो आप बैंक में जमा करा सकते हैं, लेकिन यह स्पष्ट रहे कि यह कोई इम्यूनिटी स्कीम नहीं है, इसमें कोई टैक्सेशन से मुक्ति नहीं है। उस संबंध में जो देश का कानून है आपके ऊपर लागू होगा। अगर यह पैसा आपकी लेजिटिमेट आमदनी में से है, आपकी सेविंग्स में से है, बैंक से आपने विड्रॉ किया हुआ है या कानूनी तरीके से कमाया हुआ है और आप डिस्क्लोज कर देते हैं कि मेरी इनकम का पैसा है या मैं इस पे टैक्स देना चाहता हूं, तो कानून उसका वो दृष्टिकोण लेगा। लेकिन अगर अनडिस्क्लोज्ड है तो फिर जो कानून के उसके पर असर होते हैं, जो प्रावधान है, वो उसके ऊपर लागू होंगे। लेकिन जो छोटे छोटे लोग अमाउंट डालेंगे, जो किसी ने घर में पच्चीस तीस पचास हजार रुपया रखा हुआ है कि रोज के खर्चे के लिए, जो कि एक सामान्य परिवार में भी होता है, उनको कोई चिंता नहीं है, वो बैंक पर जाएं, पहले एक दो सप्ताह थोड़ा कम रिप्लेसमेंट मिलेगा, लेकिन दो सप्ताह के बाद, तीन सप्ताह के बाद जैसे और करेंसी बाजार में आएगी तो आपको नॉर्मल रिप्लेसमेंट मिलेगा उसका।
जो गांव में रहने वाले लोग हैं वो शायद थोड़ा सा ज़्यादा घबराए हुए हैं कि ऐसा सरकार ने क्यों किया और बहुत कम टाइम दिया।
कोई घबराया जन कोई घबराया हुआ नहीं है।
नहीं
ये सारे तर्क हैं कि ज्यादा टाइम देते ताकि इस कैश को हम कन्वर्ट कर लेते इस बीच में। ये सब तर्क जो दिए जा रहे हैं, और मैंने कुछ राजनीतिक मित्रों के भी कल वक्तव्य देखे, वो सिर्फ ब्लैक मनी को जस्टिफाई करने के लिए। जैसे एक तर्क दिया गया कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स को सुविधा दे दो। अब हम नहीं चाहते कि हर छोटे बड़े शहर में प्राइवेट नर्सिंग होम या केमिस्ट की दुकान या डायग्नोस्टिक सेंटर मनी चेंजर बन जाए इस प्रावधान में। अब जिस व्यक्ति ने वहां इलाज करवाना है अपना चेक काट के दे दे, कैश देने की बजाय चेक काट के दे सकता है, और अगर बैंक अकाउंट में पैसा नहीं है तो ये कैश जो है उसके पास बैंक अकाउंट के अंदर डाल दे। सरल तरीका है।
तो सरकार का मतलब है कि आप कैशलेस इकॉनमी की तरफ देश को ले जाना चाहते हैं। आ, क्या इसके कुछ राजनीतिक असर भी आपको दिखाई देते हैं? बहुत सारे लोग ये समझना चाह रहे हैं क्या चुनाव के मद्देनजर तो ऐसा फैसला नहीं लिया गया?
मुझे लग... देखिए, मुझे लगता है कि इसका एक ही राजनीतिक असर मैं देखना चाहता हूं कि राजनीति और चुनाव प्रक्रिया भी इससे स्वच्छ होगी। हम राजनीतिक दलों के ऊपर भी इसका असर पड़ेगा। और आज तक हमारे देश के अंदर जो परंपरा रही है कि पॉलिटिकल फंडिंग इनविजिबल है, उसको भी तो लोकतंत्र में कभी ना कभी आपको विजिबल और लेजिटिमेट करना पड़ेगा। जब अटल जी की सरकार थी तो हमने इनकम टैक्स एक्ट में, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट में बड़ा कोशिश की थी कि हम चेक डोनेशंस की तरफ जाने का प्रयास करें। कुछ कदम उसमें उठाए गए हैं। मुझे लगता है इस निर्णय के बाद बहुत बड़े कदम उस दिशा में भी जाएंगे।
कैबिनेट का फैसला लिया था सर, एस I T का गठन किया था काले धन पर, उसके बाद काले धन को लेकर तमाम आपने विदेश में जो काला धन है उसको लेकर कानून बनाया, देश में जो घरेलू उसके लिए विंडो भी दी। ये जो काले धन के खिलाफ आपकी लड़ाई है वो क्या माने कि अब एक निर्णायक मोड़ पर पहुंच चुकी है और यहाँ से कुछ
देखिए आपने एक देखिए आपने एक एक कदम एक दिशा में स्पष्ट था। एस I T banana, foreign black money का कानून बनाना, लोगों को डिस्क्लोजर विंडो देना, उस पे टैक्स लेना, बड़ी मात्रा में टैक्स लेना, पेनल्टी लेना, और उनको ईमानदार बनने का एक प्रयास करना, जो नहीं करेंगे उनको सजा होगी, प्रोसिक्यूशंस लॉन्च करना, असेसमेंट्स करना, H S B C accounts में, लिंचनस्टाइन अकाउंट्स में बेनामी संपत्ति को जब्त करने का कानून बनाना, उसके बाद एक बहुत सक्सेसफुल I D S scheme लाना जिसमें पैंसठ छियासठ अड़सठ हजार के करीब करोड़ रुपया डिक्लेयर हुआ। और उसके बाद आप इस तरह से आप करें जिस निर्णय से लोगों के ऊपर एक कानूनी बाध्यता हो जाए कि अब वो बैंकिंग ट्रांजैक्शंस के माध्यम से ही अपना जीवन आगे बढ़ाएं।
इंट्रोड्यूस किया, बहुत सारे लोग ये समझना चाह रहे हैं।
देखिए आपको देखिए आपको पांच सौ और हजार के विकल्प में एक वैकल्पिक करेंसी चाहिए।
और आप मार्केट को असंभव नहीं बनाना चाहते, तो उसकी जो वैकल्पिक करेंसी है, एक नया पांच सौ का नोट होगा और एक नया दो हज़ार का होगा, हजार का नोट अब नहीं होगा। और इसलिए इस व्यवस्था तो चलनी है, लोगों ने खर्च भी करना है पैसा, और इसलिए कोई जाकर, लेकिन इतना जरूर होगा कि अब एक बार आपको बैंक में डिपॉजिट कराना पड़ेगा सारा पैसा, तो फिर उस व्हाइट मनी को ब्लैक करने में जिसपे टैक्स भी दोगे तो कौन सा आपका इंसेंटिव बचेगा?
अंत में आपसे ये समझना चाहेंगे कि इस कदम को क्या आप आर्थिक सुधारों की दिशा में एक बहुत सफल कदम मानते हैं, बड़ा कदम मानते हैं?
देखिए, मैं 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 इसको बहुत आ, आ, सही दिशा का एक बोल्ड, जिसको बहुत पहले जिस कदम को उठाना चाहिए था, और इस देश के एक प्रकार से स्वभाव को बदलने वाला है एक निर्णय, उस प्रकार का निर्णय मैं मानता हूं जिसका अर्थव्यवस्था पे लंबे अरसे में बहुत अच्छा और पॉजिटिव असर पड़ने वाला।
जी, और बहुत शुभकामनाएं आपको। बहुत शुभकामनाएं।
का इंटरव्यू आप सुन रहे थे जिसमें उनकी तरफ से तमाम बातें क्लियर कर दी गई। उन्होंने साफ तौर पर यह कहा कि जो ईमानदार लोग हैं वो इस फैसले से बहुत खुश हैं, उनको घबराने की जरूरत नहीं है। और दूसरी तरफ हर एक तरह का विंडो क्रिएट किया गया है, यानी कि आपके पास पाँच सौ हजार के नोट हैं भी तो आप बैंक में अगर बदलने जाते हैं तो उसे लेकर कोई सीमा नहीं है। और इसके साथ ही उन्होंने एक बात जिसके साथ इस इंटरव्यू की शुरुआत की, उन्होंने कहा कि जो बड़े फैसले होते हैं वो अचानक से ही लेने होते हैं।